भारत के कोविड 19 वैक्सीन के रूप में कोविशील्ड अभी भी कम से कम 11 यूरोपीय संघ के देशों द्वारा स्वीकार नहीं किया गया है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के मुख्य कार्यकारी अधिकारी Adar Poonawalla ने उन देशों में यात्रा करने वाले छात्रों के लिए वित्तीय सहायता की घोषणा की। नवीनतम ट्वीट के अनुसार सीईओ ने रू। ऐसे छात्रों के लिए 10 करोड़ जो जरूरत पड़ने पर समर्थन के लिए आवेदन कर सकते हैं। सीईओ ने ट्वीट करते हुए कहा कि छात्रों को ज कुछ लागतें ज उठानी पड़ती हैं क्योंकि कोविशील्ड बिना संगरोध के यात्रा के लिए स्वीकृत वैक्सीन नहीं है। यूरोपीय संघ के थ्री प्रकार के कोविड 19 पासपोर्ट लॉन्च किए गए हैं, यात्री की स्थिति के आधार पर टीकाकरण पासपोर्ट, परीक्षण प्रमाण पत्र और पुनर्प्राप्ति प्रमाण पत्र। हालाँकि यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी ने केवल चार टीकों को मंजूरी दी है। कोविशील्ड, जिसे एस्ट्राजेनेका के साथ साझेदारी में एसआईआई द्वारा निर्मित किया गया है, का विशेष रूप से उल्लेख नहीं किया गया है, जिससे यह भ्रम पैदा हो गया है कि क्या कोविशील्ड पर टीका लगाए गए भारतीय यूरोपीय संघ की यात्रा कर सकते हैं या नहीं। भारत बायोटेक के कोवैक्सिन और एसआईआई के कोविशील्ड को बाहर रखा गया है। भारत ने कहा कि यदि भारत के दोनों टीकों को स्वीकार कर लिया जाता है तो वह यूरोपीय संघ के डिजिटल कोविड प्रमाण पत्र को मान्यता देगा। एसआईआई के सीईओ Adar Poonawalla ने ट्वीट किया कि टीकाकरण करने वाले यात्रियों को प्रवेश दिशानिर्देशों को पढ़ना चाहिए। ये एक देश से दूसरे देश में भिन्न हो सकते हैं।